Arvind Kejriwal को इक्कीस दिनों की मिली रिहाई से आम आदमी पार्टी को फायदा होने की जगह नुकसान उठाना पड़ सकता है। हालांकि आम आदमी पार्टी भले ही ये सोच रही हो कि Kejriwal की रिहाई से पार्टी को सियासी फायदा होगा, लेकिन हकीकत यह है कि Kejriwal के बाहर आने से दिल्ली की सियासत पर कोई खास सियासी प्रभाव पड़ने वाला नहीं है। Kejriwal के जेल में रहने से जो सहानुभूति आम आदमी पार्टी को मिलती दिख रही थी वो अब खत्म हो गई और लगे हाथ बीजेपी को एक बड़ा मुद्दा मिल गया, क्योंकि अदालत ने Kejriwal को बरी नहीं किया बल्कि सीएम पद के सारे अधिकार निरस्त कर सिर्फ चुनाव प्रचार के लिए जमानत दी है। मतलब दिल्ली की सरकार तब भी ठप पड़ी थी और आज भी। ये सिलसिला कब तक जारी रहेगा कहा नहीं जा सकता। दिल्ली सरकार के कामकाज के एक तरह से बंद हो जाने से संकट और नए दिन के साथ नया होगा। इससे निपटना Kejriwal के लिए बड़ी चुनौती की तरह है। बीजेपी और पीएम मोदी ने चुनाव में भ्रष्टाचार को एक बड़ा मुद्दा बनाया। Kejriwal के बाहर आने के बाद विपक्ष के मंच पर प्रचार करने के लिए तो उतरेंगे। प्रधानमंत्री और बीजेपी उसे राजनीतिक मुद्दा बना सकती है, क्योंकि जनता के बीच नेताओं को लेकर ये छवि बनी हुई है कि चाहे वो कितना भी घोटाला करे, भ्रष्टाचार करे, आखिर में वो बच ही निकलता है। Kejriwal को मिली जमानत से ये धारणा और पुष्ट होगी। पीएम मोदी ने बड़े बड़े भ्रष्टाचार के नेताओं पर कार्रवाई करके ये छवि तोड़ने का काम किया, जिस पर प्रधानमंत्री अपने भाषणों में बार बार ये कह रहे हैं कि भ्रष्ट नेताओं पर कार्रवाई जारी रहेगी, जिससे सरकार की प्राथमिकता साफ नजर आती है। बिहार में लालू प्रसाद को लगातार सजा याफ्ता बता रहे हैं, तो उसी तरह Kejriwal के खिलाफ भी ये बातें इस्तेमाल हो रही हैं। इससे बीजेपी को ज्यादा लाभ हो सकता है, क्योंकि आम आदमी पार्टी को लोगों ने सिर्फ ईमानदारी के नाम पर वोट किया था, लेकिन वो ईमानदारी बेईमानी बन गई और लोगों को ये समझ आ गया था कि Kejriwal के दांत दिखाने के कुछ, खाने के कुछ। इतना ही नहीं, दिल्ली का सियासी मिजाज देखें तो राजधानी के लोग लोकसभा चुनाव में आम आदमी पार्टी की जगह पर बीजेपी को ही पसंद कर रहे हैं। दो हज़ार चौदह के दो हज़ार उन्नीस के नतीजों से साफ है, इसलिए Kejriwal के बाहर आने से बहुत लाभ मिलने वाला नहीं है, बल्कि उल्टा दांव भी पड़ सकता है। दिल्ली की पढ़ी लिखी जनता और Kejriwal इसलिए सियासी तौर पर सफल रहे क्योंकि भ्रष्टाचार को मुद्दा बनाया था और अब उसी जाल में खुद फंस गए हैं। पहले दो विधानसभा चुनाव में Kejriwal अजेय लग रहे थे, लेकिन जैसे जैसे उनके घोटालों की जानकारी लोगों तक पहुंची, उनसे जनता का मोह भंग हुआ। माना जा रहा है कि लोकसभा चुनाव को लेकर दिल्ली की जनता अपना मूड बना चुकी है। Kejriwal के आने से आम आदमी पार्टी के प्रचार को धार मिलेगी, लेकिन भ्रष्टाचार के मुद्दे पर विपक्ष किस मुंह से जवाब देगी, इस पर सबकी नजर रहेगी। Kejriwal को लेकर कांग्रेस में पहले से दो धड़े, हाल ही में अरविंदर सिंह लवली, Rajkumar Chauhan जैसे नेता छोड़ चुके हैं साथ। और इतना ही नहीं, उनके दलित समुदाय में पकड़ कमजोर हुई है। दलित समुदाय से आने वाले दो नेताओं का मोह भंग हुआ। Kejriwal के तो एक मंत्री इस्तीफा देकर बीएसपी में शामिल हो चुके हैं। जाहिर है कि जो दलित कल तक Kejriwal के साथ थे, आज उन्हें छोड़ जा चुके हैं।